हाई दोस्तों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं लेल दक ट्रिप का एपिसोड नमबर वन जिसमें कि पूरा आएगा प्रिपरेशन एंड प्लानिंग दोस्तों इस वीडियो में हम बजट कवर करेंगे क्या बजट आपको केरी करना होता है अगर आप लेल दक ट्रिप का प्ला करने वाले हैं इस एपिसोड में मैक्सिमम प्लानिंग प्रिपरेशन से रिलेटेड ही बात होगी इसके बाद वाले व्लॉक से मेरा जो में जर्नी है ना लेल दक ट्रिप का रोड ट्रिप का वो जो है कवर करेंगे तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं प्लानिंग तो चलिए जानते हैं जो normally जो सबसे ज़्यादा रूट जो follow किया आते हैं वो दो रूट हैं ले लद्दा ट्रिप के लिए पहला जो रूट आता है जो लोग ज़्यादा यूज करते हैं वो है मनाली जिसपा सर्चू ले वाला रूट दोस्तों ये जो रूट है इसमें आपको highest passes मिल जाते हैं जो क मैं इस रूट को recommend भी करता हूँ because इसमें आपको अच्छी roads मिलती हैं चैलेंजिंग मिलती हैं इस रूट पर आप कभी भी बोर जो है वो नहीं हो सकते हैं दोस्तों दूसरा जो रूट आता है वो है स्रीनगर कारगिल ले वाला रूट और दोस्तों इस रूट में भी आपक पर है यहां पर आपको फोलले डोट यह वह भी देखने को मिलेंगी तो अगर आप बिग्नर हैं तो मैं रहें टिंगर करता हूँ कि श्रीनगर कारगिल वाला जो है अगर आप रूट करते हैं तो आपके लिए सही हैं दोस्तों अगर आपको जादा adventure चाहिए and multiple weather condition चाहिए तो दोस्तों मेरा totally recommendation है कि मनाली जिसपा सर्चू वाला जो ले वाला जो route है ये आप try करिए and actual में आपको इसमें बहुत ज़ा मज़ा आएगा and कही लोग जो है इस route पे circuit भी करते हैं दोस्तों circuit वर्ड भी सुनने मिला वाले लद्दाक में and दोस्तों ये जो होता है कि कई लोग जो है सर्चू जिसपा मनाली जो है इस तरह से पूरा circuit जो है एक पूरा circle जो है वो complete करते हैं तो ऐसा भी चाहें तो आप कर सकते हैं and दोस्तों अब कई लोग बूलेंगे इसमें number of days कितने चाहिए होते हैं कितने दिन के लिए आप ये planning कर सकते हैं तो दोस्तों अगर days के calculation की जाए अगर मनाली से अगर आप route start करते हैं जैसे जो मैंने start किया था तो मैंने 3 days में complete किया था ले तक के लिए तो 3 days मतलब मैंने मनाली से जिसपा से सर्चू से ले दोस्तों ले के फिर आसपास जो है अगर आप areas गून जाते हैं जैसे पैंगॉन लेक अगर आप जना जाते हैं खड़दुंगला जाते हैं या फिर नूब्रा बैली जाना जाते हैं तो इन सब भी जगा के लिए आपको अलग अलग जो है फिर days रखने पड़ेंगे मतलब आगर आप total number of days देखें तो तीन दिन जाने के लिए और ले में फिर आप वहां से 4 days minimum चाहिए आपको वहां पर explore करने के लिए दोस्तों फिर वहां से रिटर्न आने के लिए आपको तीन दिन चाहिए या दो दिन चाहिए आप इस तरह से कर सकते हैं तो minimum अगर हम बात करें तो आपको 10-12 days जो है minimum planning करके लिए चलना होता है जिससे आप अच्छे से explore कर सकते हैं इस route को आप और जादा compact भी कर सकते हैं ब सब्सक्राइब करते हैं तो उसी चीज़ के लिए मैं बिल्कुल भी recommend नहीं करता हूँ because जो मज़ा है इसमें वह जर्नी का है ना कि destination का है destination में जाने के बाद आपको नॉर्मल लगेगा फील अच्छा लगेगा बट हाँ जो जर्नी का मज़ा है मैं कहूंगा कि आप थोड़ा तो शॉर्ट शूर्ट रूर के लंबा टाइम लेगे चलिए जिससे कि आप जो है उस climate में पूरे प्रॉपरली ढल सके और आपको जो enjoyment के लिए जिस adventure के लिए आप गए हुए वह एक्चली आप कर सकते हैं तो यह था दोस्तों रूट प्लान जिस तरह से आप कर सकते हैं डिसक्रिशन बॉक्स में इसका detail में आपको दे दूंगा तो आपको आइडिया भी हो जाए कितने किलोमेटर पर क्या क्या है में जो मेरा जो है interesting रहेगा वरना सफर भी बन सकता है मतला आप स्ट्रगल भी कर से हैं बहुत सारी चीजिए के लिए तो अगर आप रेंडिट बाइक लेके जा रहे हैं या फिर आप खुद की बाइक है तो अगर आप खुद की बाइक अगर लेके जा रहे हैं तो सर्विस जो है एक व मिल जाते हैं में जो कौस्ट रहता है वे 12-14 रुपर जो है वह आपको देखना मिलता है पर दे का कोस्ट है इसंने पैट्रोल जो है नहीं होदी पैं अगर बजट सेक्सिन में कवर करेंगे जब आप रेंटेट सब्सक्राइब ले रहे हैं तो दोस्तों इसकी साथ में आप जो medical kits हैं आपको carry करनी हैं कौन-कौन से essential spare parts जो है motorcycle के वो carry करने हैं वो सारी डेडल आपको जो है वो आपको मिल जाएंगे essential item जो है उसके checklist जो है मैंने जो carry किया हुआ था वो same जो है मैंने description box में जो है उसका list जो है दिया हुआ है आपके लिभी easy होगा वैसे list लंबी है बट अगर आप जब उसको एकटा करेंगे तो बहुत ही छोटी जगह पर आप उसको easily carry कर सकते हैं दोस्तों एक और important चीज़ है वो है documents दोस्तों document क्या क्या चीज़े carry करने हैं ये भी बहुत सारे question आते हैं दोस्तों आपके बाइक के पूरे documents आपके बास होने चाहिए मतलब उसमें RC हो गया insurance हो गया and POC ये तीनों चीज़ जो है valid होने चाहिए and दोस्तों उसके बाद आता है आपका ID proof मतलब आपका photo ID proof आपके बास होना and दोस्तों कुछ lists of contacts अगर आप रख लेते हैं या फिर एक चोटा सा mini map अगर आप रख लेते हैं अगर आपका net in case work नहीं करता तो ये भी जो है मेरे तब से एक option रहेगा अगर आप document कुछ carry करना चाहते हैं तो and दोस्तों उसके बाद जो है कुछ और electrical items होते हैं चोटी मोट जो आपको साथ में रख लेनी चाहिए जैसे कि torch हो गया या memory card हो गया या फिर आपको आपको चार्जर्स हैं ये सब चोटी मोटी चीजे हैं और camera camera हो गया इसके asteris हो गया power bank हो गया ये सब चीज़ अगर आप carry करते हैं साथ में तो भी अच्छा रहेगा because कई आपको lights नही जिसके वाइसे जो अपना जो plan है ना लेलिदा का cancel होता है वो है budget अब दोस्तों किस budget में जो है आप जो है लेलिदा कर सकते हैं ये सबसे ज्यादा जो है question आते हैं तो दोस्तों आपको बदा दूँ कि लेदा क्रिब जो है आप 20,000 में भी कर सकते हैं वन मतला पूरा जो है लिलद्दक एक्सप्लोर भी कर सकते हैं दोस्तों वहां से आ भी सकते हैं वापस अराम से 20,000 रुपीज के आसपास में अगर आपकी भाइक खुद की है तो तो उसमें एक्स्ट्रा कॉस्ट जो पर दे पड़ जाएगा आपको वह है पेट्रोल फूड एंस्टे अगर हम बात क कि अगर आप खुद की बाइक है तो पैट्रोल का मिनिममम कॉस्ट जो रहने वाला है क्योंकि एबरेज बाइक उतनी नहीं देती है 350cc क्योंकि हाई एल्ट्रीट पे जो है ऑक्सिजन लेवल नहीं होता एं फुल थ्रोटल पर आप चला रहोते हैं आप फर्स सेगंड गेर म तो आपका डेलीका जो है कम से कम 500 से लेक़ 700 का जो पेल है न वह जाने वाला है तो अःतना बजट आपको लेकर चलना ही आप 800 तक जो भाए ठीक्शका जो है गर जो है तो आप कॉन सा है वहाँपे खाते हैं तो यह 5200 त्यमेंव और टेके हो कहती हैं आ तो आप कौन से टेंट चूज करते हैं वह भी डिपन करते हैं लेस सब्सक्राइब एवरेज ले लेते हैं एक चीज का तो हम कहते हैं कि 700 रुपए जो है पर पर सिंद का जो है अगर लगता है तो अगर टोटल अगर लें अगर इस तरसे बजट बनता है यह मैंने जव बजट बताया है यहें याद रखिगा मनाली से nationale स्कूम है न और ले भूंब रहे हैं तो इसका ब्रॉड मैंने बताया हुआ है वहाँ अगर आप है बंगाल से आ रहे हैं के रला से आ रहे हैं साउच कहीं सिनैं गुज्राथ से आ रहे हैं दिल्ली से आ रहे हैं एन्सका कॉस् नमबर उफ वर इंडौ के आपका एक्स्टा कॉस्ट जाता रहेगा तो आप इसको rozp को शॉट भी कर सकते हैं मियादक आपको सब्सक्राइब था कर सकते हैं तो उसके आप सब वीडियो के नेक्स डे जो है आपको जो है वह एपसोड नमबर वन जो है देखने मिलेगा तो दोस्तों ख्याल रखे ध्यान रखे और देखे रें बुलेट गुरू ऐसी बहुत सारे इंपरमेटी वीडियो अपने आती रहेंगे बाई